तो hello guys welcome back to question and answer series of Taarak Mehta ka Ooltah Chashmah. तो इस वीडियो में मैं आपसे आपको पांच रीजन बताने वाला हूं कि Taarak mehta ka ooltah chashmah इतना Popular क्यों है। तो जो पहला रीजन है वो ये है दोस्तों कि 2008 में जब उस टाइम पर ये Taarak मेहता शो शुरू हुआ था, उस टाइम पर ऐसा कोई भी Comedy शो नहीं था, कोई भी ऐसा बड़ा Comedy शो नहीं था जितना कि Taarak mehta ka ooltah chashmah निकला, क्योंकि उस टाइम पर different kind of Comedy shows हुआ करते थे। The second reason is Taarak Mehta show middle class family को दिखाता है, तो मिडिल क्लास फैमिली को उस टाइम पर देखना काफ़ी पसंद आया लोगों को, क्योंकि लोग खुद को उनसे रिलेट कर पा रहे थे। तीसरा रीज़न दोस्तों इसका ये है कि स्टार्टिंग के जो एपिसोड्स थे वो बहुत ज़्यादा फनी थे। लाइक स्टार्टिंग के 500 हज़ार एपिसोड तो बहुत ज़्यादा फनी है, तो उन एपिसोड्स के बल पर आज भी वो शो इतना ज़्यादा Popular है। चौथा रीज़न दोस्तों ये है कि मोस्टली शोज में ड्रामा ये सब दिखाया जाता है, लेकिन इस शो में कॉमेडी के साथ साथ सोशल इश्यूज को भी हाईलाइट किया गया, जिसकी वजह से इस शो को और पॉपुलैरिटी मिली थी। खास करके जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इस शो को स्वच्छ भारत अभियान को प्रमोट करने के लिए चूज किया था। पांचवा रीजन दोस्तों, इस शो में बहुत सारे सस्पेंस हैं और इस शो के मेकर्स बहुत ज़्यादा स्मार्ट हैं, वो कोई भी सस्पेंस को खुलने ही नहीं देना चाहते। जैसे कि पोपटलाल की शादी हो गई, दया की माँ कौन है ये वाली हो गई, नट्टू काका बाघा की सैलरी कभी बढ़ेगी या नहीं बढ़ी, या कभी बढ़ी थी या नहीं, और अब तो एक नया सस्पेंस भी आया हुआ है कि दया की वापसी कब होगी। तो हाँ, Taarak mehta ka ooltah chashmah के जो मेकर्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्मार्ट हैं इन सस्पेंस को क्रिएट करने में और मेंटेन रखने में। तो गाइस ये थे ऐसे पांच रीज़न जिनकी वजह से मेरे को लगता है कि Taarak mehta ka ooltah chashmah आज भी इतना ज़्यादा Popular है। तो गाइस आपको क्या लगता है, क्या इनके अलावा और भी कोई रीज़न है जिनकी वजह से Taarak mehta Popular है? आपको क्या लगता है कमेंट में दोस्तों जरूर बताना और सब्सक्राइब कर लेना Bollywood Talk को। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।